हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का मेरे channel Kiran vlogs and shorts पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरे तरफ से jitiya vrat की हार्दिक शुभकामनाएँ। जिन भी आ, माता बहनों की जितिया का व्रत है, चाहे पहली बार हो या रेगुलर करते आ रही हैं, और उन सभी को मेरे तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत सारी बधाइयाँ। उनके बच्चों के जीवन में हमेशा खुशहाली रहे। तो उसी तरह आप लोग भी मेरे लिए प्रार्थना करिएगा कि मेरे जीवन में भी और मेरे बच्चों के जीवन में भी हमेशा खुशियाँ आती ही रहे। तो फ्रेंड्स, आज ये जो ब्लॉग है ये कल का ब्लॉग है। ये इस ये जो ब्लॉग है ना, ये जितिया का जो नहाए खाए का दिन है ना उसका है, यानी कि कल का। आज तो उपवास है, तो आज मेरा फास्ट है, लेकिन ये जो वीडियो है उस दिन नहीं था उपवास, इस दिन तो नहाए खाए का दिन था। तो अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सुबह सुबह मैं उठ गई थी और अपने काम में लग गई हूँ, क्योंकि नहाए खाए का दिन है तो थोड़ी सी साफ़ सफाई घर का होना ज़रूरी है। तो इसीलिए मैं सबसे पहले जो है सुबह उठ के घर के जाले साफ़ कर दे रही हूँ। तो उतने सारे जाले तो थे नहीं, हल्के फुल्के हैं, तो सभी जाले मैं साफ़ कर दूँगी। बच्चे भी रेडी हो गए हैं, सुबह का नाश्ता भी मेरा बन गया है। तो मैं तो नाश्ता ये वाला नहीं करूँगी, क्योंकि हमारे यहाँ पे ना आ, जो है नाखून नाई से नाखून अपना कटवाने के बाद और नहा के जो खाना हम बनाते हैं वही हम खाना खा सकते हैं आज के दिन, उससे पहले का नहीं। तो इसीलिए बच्चों के लिए और हस्बैंड के लिए मैंने नाश्ता बनाया है, अपने लिए नहीं बनाया है। तो दोनों बच्चों ने नाश्ता भी कर लिया है और आज ये लोग बहुत जल्दी रेडी हो गए थे। तो थोड़ी देर बाद मैं दोनों को बाल वगैरह में कंघी कर दूंगी। तो अभी ये लोग नाश्ता करके और देखिए खेल रहे हैं। तब तक मैं सोची कि अभी टाइम है तो अभी मैं जाले भी साफ़ कर देती हूँ। और अभी सुबह के साढ़े छः बज रहे थे, तो इन लोगों का जो स्कूल है वो सात बीस में होता है, तो अभी काफ़ी ज़्यादा टाइम है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले ना फ्रेंड्स सारे घर के जाले साफ़ कर ली हूँ और उसके बाद जो है जितने भी मेरे बेडशीट हैं, जितने भी मेरे बेड है और जिन सारे बेड में मैंने जितने भी बेडशीट बिछाए हैं सभी बेडशीट को मैं अभी निकाल रही हूँ, क्योंकि इन सभी चीज़ों को आज मुझे धोना है। और ये वाला जो बेडशीट है ना फ्रेंड्स, ये इलास्टिक वाला बेडशीट है, बहुत अच्छा होता है। और ये मैंने ना शायद मीशो से या फिर फ्लिपकार्ट से मंगाया था, मुझे याद नहीं आ रहा है। तो ये मैंने बिछाई हूँ हॉल में और बहुत अच्छा होता है, बिल्कुल भी सिलवट नहीं पड़ती है, बिखरती भी नहीं है। और ख़ासकर बच्चों वाला घर है तो ये बेडशीट जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है।
उसके बाद इधर वाला रूम का जो बेडशीट है, तकिया कवर वो और ट्रंक के ऊपर मैंने एक चादर बिछाई थी, वो भी मैं निकाल लेती हूँ और इधर वाले बेडरूम का भी मैं निकाल लेती हूँ बेडशीट, तकिया कवर वगैरह सारी चीज़ें। और इन सारी ये सब तो नॉर्मल साफ़ सफाई है और ये तो हर त्यौहार में हम लोगों को करना ही पड़ता है। और यहाँ पर देखिए मैं जो भी तकिया कवर है ना उसको निकाल लेती हूँ और थोड़ा सा जो है मैं गद्दे को झाड़ देती हूँ। तो ये एक तो मेरा morningroutine भी हो जाएगा और जितिया की साफ़ सफाई भी हो जाएगी। तो थोड़ा सा मैं किचन भी साफ़ कर दे रही हूँ क्योंकि किचन में बनेगा खाना तो स्लैब वगैरह चूल्हा वगैरह मैं धो दूँगी और जो मसाले के डब्बे वगैरह है ना वो, और ये जो लाल वाली टोकरी है ना तो ये कल काम आ जाएगा क्योंकि हम लोग ना जितिया में आंकुर आ, मतलब जैसे कि हो गया ना बीज होता है ना उसको पहले हम लोग पानी में भीगने के लिए देते हैं। फिर जिस दिन फास्ट रहता है ना उस दिन सुबह सुबह हम लोग उठ के उसको पानी से निकाल के और झींगे के जो तुरई का पत्ता जो होता है ना उसमें इस टोकरी में पहले तुरई का पत्ता हम लोग रखेंगे, फिर उसमें सारे बीज और उसके बाद जो है उसको फिर पत्ते से ढक के कोई भारी चीज़ से उसको दबा देंगे ताकि जितने भी बीज हैं वो सारे अंकुरित हो जाएं। तो हमारे इधर तीन तरह का बीज दिया जाता है, या तो या तो फिर पांच तरह का, नौ तरह का, तो मैं तीन ही देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद जो भी मेरा चकला बेलन वगैरह तवा वगैरह है वो सारी चीज़ें भी मैं धो देती हूँ। और अभी बच्चे स्कूल जो है वो जा चुके हैं और हस्बैंड जी बच्चों को स्कूल छोड़कर आ गए हैं, तो अभी मैं अपने कामों में लग गई हूँ। तो किचन का जो भी मेरा बर्तन वगैरह था वो मतलब किचन की डीप क्लीनिंग तो मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि हाल फिलहाल ही मैंने की थी, फिर तीज के टाइम भी मैंने किया था, तो अभी मैं नहीं कर रही हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आज देखिए मैं सीढ़ियों पे पोछा भी लगा देती हूँ क्योंकि रोज़ रोज़ तो सीढ़ी में पोछा लगता नहीं है। तो आज तो घर की साफ़ सफाई हो रही है, तो फिर आज अगर नहीं होगा ना तो फिर हमारा जो मन है ना वो मानेगा नहीं। तो इस वजह से जो है मैं सीढ़ियों में भी पोछा लगा देती हूँ। और ये देखिए इतना सारा कपड़ा आज मेरा इकट्ठा हो गया है, यहाँ इतना था और फिर बाथरूम में भी उतना ही ज़्यादा कपड़ा था। तो सीढ़ियों की सफाई मैं कर लेती हूँ फटाफट। और रात में ना फ्रेंड्स लगभग बारह बजे के आसपास बहुत ज़ोरों की आंधी आई थी रात में अचानक से। और कल तो इतनी ज़्यादा गर्मी थी और फिर अचानक से इतनी ज़्यादा आंधी तूफ़ान रात में आधी रात को आया, फिर बारिश भी हुई। तो मौसम आज का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इतना ज़्यादा बारिश आंधी आने के बाद भी अभी सुबह धूप निकल आई है ना, तो ये सबसे अच्छी बात है क्योंकि कपड़े वगैरह ना सूखने में आसानी हो जाएंगे अभी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स पूरी सीढ़ी में जो है सफाई हो चुकी है और घर में भी सफाई हो चुकी है। तो इधर थोड़ा सा मैं आंगन को धो देती हूँ। पूरा तो मेरा सारा काम अभी ख़त्म हो गया था। यहाँ पे कुछ कचरे थे तो उसको भी मैं बाहर की तरफ़ फेंक देती हूँ और पूरा मेरा आँगन अभी साफ़ हो गया है, ये देखिए। और थोड़ा सा मैं यहाँ पर पानी मार देती हूँ तो बस हो गया मेरा काम। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कल पिछले वीडियो में आप लोग सभी ने देखा था कि जितना भी पैर पोंछने वाला था मेरे घर में, वो सारी चीज़ें मैंने धोई थी। तो इसको मैं आज जो है अभी बिछा देती हूँ जहाँ जहाँ से मैंने उठाए थे। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये मेन गेट वाला है, ये थोड़ा बड़ा है। और उसके बाद फ्रेंड्स इधर मैं आ गई हूँ दातवन करने के लिए। वैसे तो रेगुलर डे में हम लोग जो है ब्रश से मुँह धोते हैं, लेकिन आज का जो दिन होता है ना, जैसे जीतिया कोई भी त्यौहार जब हम करते हैं ना, तो फास्टिंग वाला या तो सात्विक जैसे कि पालना पड़ता है, लहसुन प्याज वगैरह, तो ये सब चीज़ें जब त्यौहार आते हैं ना, तब हम लोग दातुन से ही मुँह धोते हैं, क्योंकि जो टूथपेस्ट होता है ना, वो पता नहीं क्या से बना होता है, नहीं बना होता है, इसीलिए दातुन से ही हम लोग मुँह धोते हैं। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स मैं नहा धोकर और अभी मैं तैयार हो गई हूँ और ये आज मैंने ये पिंक वाली साड़ी भी पहन ली है। तो ऐसे तो मैं ज़्यादा साड़ी पहनती नहीं हूँ, कुछ त्यौहार होता है तभी पहनती हूँ। तो यहाँ पर मैं बाल्टी में पानी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, और यहाँ पर ये प्लास्टिक में ना आंकुर है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो सब तीन तरह के मैं आंकुर लेके आई थी। तो सबसे पहले ये मटर है और उसके बाद ये हरा वाला मूंग है और उसके बाद ये चना है। तो तीन तरह का जो है आंकुर मैंने फूलने के लिए दिया है। तो ये इसको जो है अंकुरित करना होता है। तो और हमारे इधर ना यही मेन चीज़ होता है। उसके बाद मैं यहाँ पर चिल्लो सियारों को यहाँ पर देखिए, चील सियार को जो देते हैं ना, वो यहाँ पर झींगे के पत्ते में, तो वहाँ पे हम लोग का इधर ना चूड़ा, चीनी और दही चढ़ाया जाता है चिल्लू सियारों को। जीउतवाहन भगवान का मन में ध्यान करके और चील सियार को दही, चूड़ा और चीनी ऐसे दिया जाता है। तो मैं भी दे दी हूँ और पूजा हो गया है घर का। फिर मैं यहाँ पे प्रणाम कर लेती हूँ, जीउतवाहन भगवान से प्रार्थना कर लेती हूँ और चिल्लो सियारों को भी ये देना है। तो सभी को मैं फिर से समेट के और जो मेरा ये सीढ़ी का जो एल्वेस्टर है ना, वहाँ पे मैं रख दूँगी। तो यहाँ पे रख के फिर तीन बार पानी के छींटे भी मार दूँगी। तो फिर हर जगह पे ना अपना एक अलग नियम होता है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आ गई फ्रेंड्स और यही जो दही बचा था ना हल्का सा, उसमें चूड़ा और चूड़ा मतलब पोहा और चीनी डाल के उसको मिक्स करके फिर हम लोग भी यही खाते हैं थोड़ा सा। तो ये ऐसे ही होता है हमारे इधर नहाए खाए का। और सभी जगह पे ना अपना एक अलग नियम होता है, अपने तरह से सभी लोग करते हैं। तो thank you friends, bye bye.